दोस्तों क्या आप भी अपने Samsung डिवाइस के अंदर आप face lock लगाना चाहते हैं? अगर आपके भी मोबाइल फ़ोन के अंदर face lock है और उसे आप एक्टिवेट करना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर Samsung डिवाइस के अंदर, तो कैसे आप एक्टिवेट कर सकते हैं वही मैं आपको इस वीडियो के अंदर सिखाने वाला हूं कि आखिरकार Samsung डिवाइस के अंदर face lock कैसे एक्टिवेट करते हैं। तो हमारे पास Samsung का M31 device phone है, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और इसके अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आखिरकार face lock कैसे ऐड करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर सेटिंग ओपन करना है। जैसे आप यहाँ से अपना मोबाइल फोन के अंदर आप सेटिंग ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का सेटिंग आएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पे आपको करना क्या है, नीचे आना है और यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिल जाती है आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी के नाम से, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फेस रिकग्निशन का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको अपना पैटर्न लॉक डाल देना है जो आपने यहाँ पे सेट करके रखा होगा। तो यहाँ पे हम अपना पैटर्न लॉक डाल देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है कंटिन्यू करने का ऑप्शन और यहाँ पे आपको फेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह का पेज यहाँ पे आपका देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ से आपको करना क्या है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे अब यहाँ पे आपका फेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो अच्छे से आपको यहाँ पे स्कैन कर लेना है। फिर मैं यहाँ से अपना फेस स्कैन कर लेता हूँ। जैसे ही अपना फेस स्कैन करेंगे आपका ये सेटिंग यहाँ से इनेबल हो जाएगा और उसके बाद यहाँ से देखने को मिलेगा डन करने का ऑप्शन, यहाँ से आपको डन कर देना है। जैसे आप डन कर देंगे आप आपके मोबाइल फोन के अंदर face lock यहाँ पे इनेबल हो चुका है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फेस रजिस्टर, यानी कि आपका जो फेस है वो यहाँ पे रजिस्टर हो चुका है। अब यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद अब यहाँ से आपको अपने मोबाइल फोन को लॉक करना है। लॉक करने के बाद अब यहाँ से आपको अपना फेस दिखाना है और यहाँ पे आपका मोबाइल फोन अनलॉक हो जाएगा। तो जैसे हम यहाँ पे अपना फेस दिखाते हैं और हमारा मोबाइल फोन देखते हैं अनलॉक होता है या नहीं, तो हम यहाँ पे अपना फेस दिखाते हैं, देखने को मिलेगा यहाँ पे हमारा जो फेस देखने को मिला है डू नॉट मैच, यानी कि इस मोबाइल की वजह से जो यहाँ पे रिकॉर्ड कर रहा है मोबाइल फोन उसकी वजह से हमारा यहाँ पे फेस मैच नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे अगल करते हैं तो देखने को मिलेगा हमारा मोबाइल फोन पूरी तरीके से यहाँ पे अनलॉक हो चुका है, देख सकते हैं। तो ऐसे आप अपने मोबाइल फोन के अंदर face lock यहाँ पे एक्टिवेट कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए।